Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Instant Education. So guys, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं NEWTON'S UNIVERSAL LAW OF GRAVITATION. So आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं? Newton universal law of gravitation. ठीक है, तो मैंने आप लोगों को केपलर्स लॉ पढ़ाया था। केपलर्स लॉ यहाँ पर मैं लिख देती हूँ, केपलर्स लॉ, और उसमें काफ़ी मुझे अच्छा रिस्पॉन्स मिला था। ठीक है, और उसी के बेसिस पर जब हमारे हमारे सर केपलर ने, जॉन्स केपलर ने जो हमारा थ्री लॉ निकाला था, उसी को रेफ़र करते हुए, उन्हीं के लॉज को रेफ़र करते हुए हमारे न्यूटन ने भी एक लॉ निकाला, एक लॉ को फॉर्मूलेट करा, और जिसका नाम उन्होंने क्या दिया है, यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन। इसके क्वेश्चंस आने के बहुत चांसेस होते हैं बिकॉज़ ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो first of all universe means ये लॉ हमारे पूरे यूनिवर्स में एप्लीकेबल है। ठीक है, और ग्रेविटेशन मतलब क्या होता है, देखो यहाँ पर समझ लो दो चीज़ें हैं, यहाँ पर यहाँ पर एक, अ, कोई चीज़ है और यहाँ पर दूसरी चीज़ है, ये दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रही है कोई डेफिनाइट फोर्स से, तो इसी को हम लोग बोलते हैं ग्रेविटी। एक और एक एग्जांपल ले, अ, ट्राई करते हैं। यहाँ पर मेरे पास है एक मैंगो। ठीक है, मैंगो का एग्जांपल क्यों ले रही हूँ कि एप्पल बहुत ज़्यादा हो गया, अब मैंगो ले लेते हैं। ठीक है, यहाँ पे मैंगो है, समझ लो मैंगो है, <laughs> और ना ये ज-, गिर रहा है, और ये मेरा क्या है, ग्राउंड है, ये मेरा ग्राउंड है। तो ये जो हमारा मैंगो है, जो मेरा मैंगो वो जो गिर रहा है, ये जो मेरा ग्राउंड है ना, ये जो ग्राउंड, ये मेरा जो ग्राउंड है, ये कोई फोर्स लगा रहा है, ये कोई फोर्स लगा रहा है जिसकी वजह से मेरा मैंगो नीचे आ रहा है। अगर मैं उसको ऊपर फेंकूंगी तो वो नीचे भी आएगा। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, हमारा जो ग्राउंड है वो अपना एनर्जी, वो ग्रेविटी, मतलब वो कोई फोर्स लगा रहा है उसको नीचे फेंकने के लिए, तो वो फोर्स जो होता है उसी को बोलते हैं ग्रेविटेशन, ग्रेविटेशनल फोर्स। ठीक है, तो अभी हमारे न्यूटन ने क्या स्टेट करा है इस लॉ से, अब हम लोग वो पढ़ने वाले हैं। ठीक है, तो यहाँ पर सबको समझ में आया ग्रेविटेशन का मतलब, और, अ, न्यूटन का फुल नेम क्या है, उनका फुल नेम क्या है बताओ जल्दी जल्दी। उनका फुल नेम है आइजैक न्यूटन। ठीक है, आइजैक न्यूटन, फाइन, ओके। तो अब हमारा ये स्टेट क्या करता है देखते हैं। देखो यहाँ पर क्या स्टेट करता है, घबराओ मत भाई, आराम से पढ़ेंगे, पढ़ेंगे हम लोग। Every object in the universe, every object in the universe मतलब हमारे अर्थ के बाहर भी, ठीक है, अट्रैक्ट्स एवरी अदर ऑब्जेक्ट, एक ऑब्जेक्ट दूसरे ऑब्जेक्ट को अट्रैक्ट करता है कोई फोर्स लगाकर, विद अ डेफिनाइट फोर्स, जो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। घबराओ मत, एक एक वर्ड अच्छे समझाने वाली हूँ, ठीक है। तो क्या हो रहा है यहाँ पर, हर एक ऑब्जेक्ट यूनिवर्स में दूसरे ऑब्जेक्ट को आ, कोई डेफिनाइट फोर्स से खींचता है, जो फोर्स डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है उसके मासेस की। मासेस मतलब you know the product of the matter, matter a matter present in a body, ठीक है। यहाँ पर मेरे पास कोई uh, है कुछ भी, उसका कोई मास होता है ना, जैसे यहाँ पर कोई चीज़ मैंने um, कोई यहाँ पर मैंने चीज़ रखी है, इसका कोई मास होगा, मास होगा इसका, क्योंकि जब मैं उसको उठाऊंगी मुझे थोड़ा ना लगेगा कि मैंने कुछ भी नहीं उठाया, मतलब कुछ तो, चाहे वो कितना भी हल्का हो, उसका कुछ तो मास होता ही है, तभी तो वो चीज़ बनी है ना, उसका कुछ तो मॉलिक्यूल होगा जिससे वो बना है। तो product, product of the matter, ठीक है। और तो यही होता है हम लोगों का मास समझ में आ गया सबको, बढ़िया, ठीक है। हम्म, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, which is directly proportional to the product of the masses of the two object. अब मैं आप लोगों को uh, ये पूरा नहीं है प्रोडक्ट ऑफ द मासेस, और इसके बाद पता क्या है यहाँ पर लिखा हुआ है, and is inversely proportional, please ignore my handwriting, and in inversely proportional to what? It is inversely proportional to the square, आधा स्क्वायर लिख रही हूँ, आप लोगों को पूरा स्क्वायर लिखना है, to the square of the distance, square of the distance between them. अब पढ़ते हैं हम लोग बढ़िया से, समझ समझ रहे हो? तो यहाँ पर सुनना मेरी बात, यहाँ पर समझ लो मैंने अम, दो, यहाँ पर मेरे पास एक सेकेंड, ये मेरे पास एक ऑब्जेक्ट है और ये भी मेरे पास एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है, ये ऑब्जेक्ट है मेरे पास। ये दोनों ना एक दूसरे को, every object in the universe मतलब पूरे ब्रह्मांड में, पूरे जहाँ में आप बोल सकते हो, पूरे यूनिवर्स में कोई भी ऑब्जेक्ट एक दूसरे को खींचते हैं, एक दूसरे को क्या करते हैं, वो खींचते हैं एक दूसरे को, कोई फोर्स लगाकर, कोई फोर्स लगाकर, जो डायरेक्टली का मतलब आपको पता है, डायरेक्टली मैंने बहुत बार समझा चुका है, भी वाला वर्ड आता है मैं आपको हमेशा समझाती हूँ, ट्राई करती हूँ हमेशा समझाने का, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को नहीं पता होते हैं। डायरेक्टली मतलब जो चीज़ बढ़ेगी, अगर एक चीज़ बढ़ेगी तो दूसरी भी बढ़ेगी, ठीक है, अगर एक चीज़ बढ़ेगी तो दूसरी भी बढ़ेगी। और इन्वर्सली मतलब क्या होता है? इन्वर्सली का मतलब अगर एक चीज़ बढ़ेगी तो दूसरी घटेगी, समझ गए? अगर एक चीज़ बढ़ेगी तो दूसरी क्या होगी? घटेगी। इसका ही मतलब यही समझ समझ गया सबको? तो डायरेक्टली का मतलब यही होता है, अगर कोई चीज़ बढ़ेगी तो वो भी बढ़ेगी, अगर कोई चीज़ घटेगी तो वो भी आ, मतलब हाँ, अगर एक चीज़ बढ़ेगी तो वो भी बढ़ेगी, घटेगी तो भी घटेगी, ठीक है। और इन्वर्सली में क्या होता है, अगर एक चीज़ बढ़ेगी तो दूसरी चीज़ घटेगी, अगर दूसरी चीज़ बढ़ेगी तो पहली चीज़ गिरेगी, गिरेगी मतलब ले, लेस अप, you know, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ, हम लोग ने हम लोग क्या देख रहे थे, ये देख रहे थे, राइट। देखो यहाँ पर क्या हुआ, दो ऑब्जेक्ट्स एक दूसरे को खींच रही हैं कोई फोर्स लगाकर, फोर्स लगाकर जो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है उनके मासेस से और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है उनके डिस्टेंस से। समझ में आ गई सबको इतनी बात? तो यहाँ पे पेज पे आपको एक इस तरीके का डायग्राम दिया हुआ है, अभी मैं बनाने का ट्राई करती हूँ, ठीक है। और यहाँ पे ब्लू कलर का है, <clears throat> ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान देना, मेरी बातों को अच्छे से सुनना, ठीक है। एक सेकेंड रुक जाओ भाई, ठीक है। अब देखो यहाँ पर ध्यान देना, हाँ अब समझ में आया सबको। देखो यहाँ पर ये पहला ऑब्जेक्ट है, यहाँ पे ये पहला ऑब्जेक्ट है और यहाँ पे ये कोई दूसरा ऑब्जेक्ट है। इस ऑब्जेक्ट, ये ऑब्जेक्ट है तो इसका कुछ तो मास होगा, तो समझ लो ये एम वन है और ये एम टू है। यहाँ पर इसका कलर चेंज करती हूँ, ये एम वन है और ये एम टू है, ठीक है। समझ में इतनी बात क्लियर है। अब देखो यहाँ पर इन दोनों का जो मास है वो प्रोपोर्शनल है। Every object in the universe attracts each other by a definite force which is directly proportional to the mass and inversely proportional to the square of the distance. अब देखो यहाँ पर, इसको छोड़ो, अभी यहाँ पर देखना, ठीक है। इन दोनों का जो भी, इन दोनों का जो भी कुछ डिस्टेंस आएगा ना, ये डिस्टेंस क्या आएगा, ये डिस्टेंस आपको ये डायग्राम इस तरीके से बनाना है अपने एग्जाम में, ठीक है। इन दोनों का डिस्टेंस है, ये दोनों कोई दूरी पर हैं और ये दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे एक दूसरे से, ठीक है। तो इन दोनों का कुछ फोर्स लगा रहे हैं, ये एफ वन हो जाएगा और ये एफ टू हो जाएगा, समझ गया। तो एफ एफ रहने दो, कोई बात नहीं।
अरे हाँ ठीक है। अब क्या हुआ यहाँ पर, ध्यान देना मेरी बात को अच्छे से तरीके से सुनना। यहाँ पर देखो, every object in the universe attract each other by a definite force. यहाँ पर ध्यान दो, ठीक है, सुनना मेरी बात अच्छे से। बाय अ डेफिनाइट फोर्स, अब सुनो, directly proportional to the masses, masses मतलब दोनों का वेट है कुछ, और inversely proportional to the square of the distances. ये तो हो गया हम लोगों को कॉम्प्लेक्स वे में, लेकिन मैं आप लोगों को किस तरीके से समझाती हूँ आपको सबको पता है। मैं आपको इतना बेसिक से समझाती हूँ कि जो जिसको नहीं आएगा उसको भी आ जाएगा। आपको ही सोच रहा होगा कि हाँ ये दोनों का ठीक है, लेकिन डी कहाँ से घुस गया। देखो पहले हम लोगों ने देखा कि एफ इज़ डायरेक्टली, एफ और फोर्स है, ठीक है। एफ का क्या मतलब है, फोर्स, ठीक है। सुनो अच्छे से ध्यान से सुनना। फोर्स क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल तो है भाई हाँ एम वन से और एम टू से, और यहाँ पर एम क्या है, एम क्या है, मासेस है, दोनों का मास है, एक का एम वन का है, एक फर्स्ट ऑब्जेक्ट का और एक सेकंड ऑब्जेक्ट का, ठीक है मैम। ये क्लियर हो गया है, ये डाउट जो था वो क्लियर हो गया है, ठीक है। ये तो एक चीज़ सही है, लेकिन जानना तो हम लोगों को डी था। तो अब इसको छोड़ो, अभी इसको इक्वेशन समझ लो, इक्वेशन नंबर वन दे रहे हो तुम, ठीक है। अब उसके बाद क्या करोगे, यहाँ पर आ, हम लोगों ने एक और एक देखा है ना, हम लोगों ने क्या पूरा क्या पढ़ा था यहाँ पर, ध्यान दो अच्छे तरीके से, यहाँ पर देखो ध्यान दो, अम, यहाँ पर देखो directly proportional the product of the masses, और उसके बाद हम लोगों ने देखा and sorry and inversely proportional to the distance. ये फोर्स की बात हो रही है यहाँ पर, समझ गया। तो force is directly proportional to the masses and inversely and what and inversely proportional, ठीक है, and inversely proportional to the square of the distance. तो मतलब यहाँ पर एफ इज नॉट डायरेक्टली, मतलब इनवर्सली का हम लोग ऐसा साइन डालते हैं, ठीक है, ऐसा ये डालते हैं, ये वर्ड ग्रीक है, ठीक है, ये अल्फ़ा बोलते हैं इसको हम लोग, इसको छोड़ो अभी वो सब नहीं समझाते हैं, इसको बोलते हैं बट अल्फ़ा, <laughs> ठीक है। देखो यहाँ पर ये सेकंड क्या बोला था, and it is inversely proportional to the square of the distance. तो यहाँ पर इन्वर्सली में हमेशा वन अपॉन जो भी इन्वर्स रहता है वो लिखता है, समझ गया, इतनी बात क्लियर है, ठीक है, समझ भी क्या समझ गया। मैं वापस आपको बता देती हूँ आपकी सेटिस्फेक्शन के लिए। पहले हम लोगों ने देखा force is directly proportional to the masses, to their masses and also force is inversely proportional to the square of the distance. अब हम लोग इसको अगर इक्वेशन नंबर वन ले लेते हैं, इसको इक्वेशन नंबर टू ले लेते हैं, तो हम लोग यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, हम लोग यहाँ पर क्या लिख सकते हैं? From one and two F, from one and two F is directly proportional to M one M two upon D square. ये अभी भी, ये दोनों का रिश्ता अभी भी इन्वर्स में ही है, ठीक है, और इन दोनों का रिश्ता अभी भी डायरेक्ट है, ठीक है, इसमें कुछ चेंजेस नहीं आए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ ना, जब हम लोग ने इसको हटाए ना, कंबाइन करें, तो आपको पता है हमेशा आपने के वर्ड सुना होगा और हम लोग हमेशा के को ही कांस्टेंट लेते हैं भाई, लेकिन हम लोगों के जो न्यूटन थे, आइजैक सर, आइजैक न्यूटन, उन्होंने अपना अलग लेटर को यूज़ किया। हालांकि हम लोग कोई सा भी लेटर यूज़ कर सकते हैं, कोई सा भी, ये गलतफहमी मत रहना कि के को यूज़ करते हैं, ऐसी कोई बात भी, कोई भी बात नहीं है, ठीक है, ठीक है, ओके। तो अब क्या हुआ ना, उन्होंने ना जो कांस्टेंट लिया ना, देखो हम लोग ना F is directly proportional to M one M two upon D square करते हैं, लेकिन ना हम लोगों को ये ज़्यादातर ये जो, अ, अल्फ़ा लेटर है वो हटाना होता है। हम लोग ज़्यादा कन्वीनियंट इज इक्वल्स टू के साइन को, अ, लगते हैं, तो क्या हो जाएगा, जब भी हम लोग इज इक्वल्स टू हटाते हैं तो यहाँ पर वहाँ पर एक कांस्टेंट लगता है। तो आइजैक न्यूटन ने क्या लगाया, कौन सा लगाया उन्होंने, जी लगाया एज अ ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, और यहाँ पर वो सिंपल सा ही वो M one M two upon D square. इतना समझ में आ गया सबको? हाँ समझ में आ गया ना। तो यहाँ पर जो जी है वो बहुत इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती है और यही है universal, universal gravitational, gravitational constant, ठीक है। इसको ही अभी जो जी की वैल्यू है, जी की जो वैल्यू है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो है six point six seven three into ten raise to minus eleven, इसको रेस टू पढ़ते हैं, ठीक है। तो जी, जी के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन मैंने बता दिया, इसकी वैल्यू क्या है six point six seven three into ten raise to minus eleven, और इसका एस आई यूनिट जो है वो है newton metre square K G square. समझ में आ गया, इतना, इतना सबको क्लियर है, ठीक है। तो यहीं पे हम लोगों की मैं वीडियो समाप्त करना चाहती हूँ, बिकॉज़ आज की वीडियो में बहुत मज़ा आई और आई होप मैंने आपको इतने बेस्ट वे में समझाने का ट्राई करा। ओके, मैंने बहुत बार वही डेफिनेशन रिपीट की है ताकि आप लोगों को याद हो जाए, समझ गया। तो यहाँ पर हम लोग लास्ट में जाते जाते वापस से रीड करते हैं, ठीक है।
तो चलिए पढ़ते हैं। देखो, every object in the universe attracts every other object, मतलब एक ऑब्जेक्ट दूसरे ऑब्जेक्ट को पूरे यूनिवर्स में, मतलब हर एक एक ऑब्जेक्ट, जैसे मैं हूँ, मेरी पेन है, तो हम पेन दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं और वो अट्रैक्शन जो होता है वही ग्रेविटेशनल फोर्स होता है। तो ये डेफिनाइट फोर्स है जो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसको होती है, प्रोडक्ट ऑफ द मासेस को होती है, और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल किसको होती है, क्यूब की, उसके क्यूब को, किसके क्यूब को, डिस्टेंस, सॉरी स्क्वायर, स्क्वायर, ठीक है, डिस्टेंस का स्क्वायर करेंगे तो वो आ जाएगा, ठीक है। तो आप लोगों को इस तरीके से याद रखना है और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and have a very good day ahead. Comment करके ज़रूर बताना कि आप लोगों को वीडियो कैसी लगी और चैनल को जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर दो, जल्दी जल्दी हंड्रेड सब्सक्राइबर्स तक पहुंचा दो। I am so excited, ninety seven subscriber हुए हैं, हंड्रेड करवाओ जल्दी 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 जल्दी। बाय।